reasoning case question में हमारे पास ये एक box problem है यहाँ पर कुछ numbers दिए गए हैं बाहर के जो square है उसमें number है छोटे और अंदर के जो square है उसमें number है बड़े मतलब बाहर के जो दो-दो number है उनसे मिलके अंदर का number बना होगा तो पहले हम left side का जो square है जिसमें लिखा है 7 to 23 उस से देखिए 7 और 2 से 23 कैसे बना है अगर हम बाहर के जो दो number है 7 and 2 उन दोनों को minus करें और फिर square ले ले और फिर उस से minus कर दें जो छोटा number है तो हमें मिलेगा 7 minus 2 5 का square फिर minus 2 तो देखिए यहां पर 25 minus 2 23 मिलेगा अब इसी तरह से नीचे वाले square में देखिए जहां पर number है 2 5 and 9 तो हम बड़ा number लिखते हैं पहले 9 minus 5 उन दोनों का square करेंगे फिर छोटा number minus कर देंगे तो यहां पर 9 minus 5 4 आएगा 4 का square फिर minus 5 तो 4 का square 16 होगा minus 5 करेंगे तो 11 देखिए अंदर के square में 11 ही लिखा गया है तीसरी picture में भी ऐसे हैं जो बड़ा number है 11 11 से छोटा number minus कर देंगे और square कर देंगे फिर minus छोटा number को उसी तरह से square minus कर देना है तो 11 minus 4 7 मिलेगा minus 4 7 का square minus 4 7 का square होगा 49 minus 4 45 हमें answer मिल चुका है कैसे चोटी picture में जहां question mark है वहाँ पर भी ऐसा ही करेंगे जो बड़ा number है उससे छोटा number minus करेंगे फिर square कर देंगे तो 10 minus 3 square फिर जो छोटा number है वो as it is minus कर देना है उससे तो हमें मिलेगा 7 का square minus 3 7 square होगा 49 minus 3 46 और option number second में 46 ही दिया है यही सही जबाब होगा चार पार सचावर को बाषे करेंगे